मेरा अजप्रधान मंतरी जी से सवाल है कि जैसा इस साल कॉलेज में एडमिशन की प्रक्रिया में काफी बदलाव लाए गए हैं और इस साल बोर्ड परिक्षा के पैटन में भी काफी बदलाव लाए गए हैं तो इन सारे बदलावों के बीच में हम विद्ध्यारती अभी बोर्ड परिक्षा पर ध्यान दे या फिर हम कॉलेज के एडमिशन की प्रक्रिया पर ध्यान दे हम किस चीज को और अपनी तयारी किस प्रकार करें Greetings Honorable Prime Minister Sir, I'm Erika George from APS Uthampar, Jammu and Kashmir from 9th. Sir, the question that I wanted to ask was nowadays there's a lot of competition, especially in the academic fields and in a country like India. In this case, there are a lot of people who are really very talented and knowledgeable, but due to some reason they could not appear for the exams. Maybe they could not choose the right path or maybe they do not have the proper counselling. So sir, in this case, what can we do for these people so that the talent of these people does not go to a waste and instead can be utilized in a better and efficient way? Thank you sir. Thank you Erika. Honorable Prime Minister Sir, just like Erika and Hari Om, many students from different parts of the country have expressed their anxiety and concern about whether to focus on studies, competitive exams, board exam preparation or college admissions. We all seek your guidance, Honorable Prime Minister Sir. Honorable Prime Minister Sir, just like Erika and Honorable Prime Minister Sir. Honorable Prime Minister Sir, just like Erika and हुआ कि आप पढ़ने ही रहे हैं आप उन जड़ी बुट्टियों को खोज रहे हैं जो आपका काम आसान कर दे हैं और शायद इसी के कारण हमारे लिए अलग-अलग एक्जाम अलग लगते हैं कठिन लगते हैं हकिकत यह हैं कि जो भी हम पढ़ रहे हैं उसको पूर रूप से हम पूरी तरह उसको आत्मसाथ करेंगे फिर वह बौर का एक्जाम है या एंट्रन्स एक्जाम है या जॉब के लिए कोई इंटर्वी आ एक्जाम है कहीं पर भी हो सकता एक्जाम अगर आपने अपनी शिक्षा का पूर्ण रुप से एक शाक्षात्कार किया है आत्मसाथ की है तो आपको एक्जाम का रूप क्या है वो रुकावट नहीं बनता है और इसलिए अपने आपको एक्जाम के लिए तयार करने के दिमाग खपाने के बजाए अपने आपको योग्य शिक्षित व्यक्ति बनाने के लिए विशय को मास्टर बनने के लिए हम महनत करें फिर परणाम जो मिलेगा सो मिलेगा जहां पहली आएगे वो उसको पहले मुकाबला करेंगे जब दूसरे आएगा दूसरे जब मुकाबला करेंगे अब जो मैंने खिलाडी अपने देखा होगा वो खिलाडी खेल के अंदर पारंगत होता है किस लेवल की गेम के लिए खेलना है उसके लिए नहीं करता है मेहनत फिर वो तैसिल में खेलेगा तो वहां अपना कर्तब दिखाएगा डिस्टिक में खेलेगा वहां कर्तब और खुद भी बाल होता जाएगा और इसलिए मैं मानता हूं कि हम ठलानी एक जयाम के लिए यह जड़ी-बुट्टी उस एक्स्राइज की उस चक्क्र से निकल करके मेरे आक ये संपूड है मैं लेकर के जा रहा हूं अगर मैं आपने निकला तो ठीक है जीवन की सबसे बड़ी सौगात मानना चाहिए। अगर कॉंपिटिशन नहीं है तो जिन्द की किसीच कीजी। पिर तो हम ऐसे ही खुज रहेंगे वाँ, कुछ नहीं हम हैं, बस ऐसा नहीं होना चाहिए। सच मुझ में तो हमने कॉंपटिशन को इन्वाइट करना चाहिए तभी तो हमारी कसोटी होती है मैं तो कहूंगा घर में भी कभी छुट्टी का दीन है पढ़ना नहीं है एक्जाम नहीं कुछ नहीं है तो भाई बेहन बैठ करके कॉंपटिशन लगाओ तुम चार रोटी खाते हो मैं पाच खाता हूँ तुम पाच खाते हो मैं छे खाता हूँ अरे करो तो कॉंपटिशन जिन्दगी को कॉंपटिशन हमने निमंतर देना चाहिए कॉंपटिशन जिन्दगी को आगे भराने का एक अच्छा माध्यम होता है जो हमें अपना भी evolution करने नगता है दूसरा मैं जिस पीडी का हूँ या आपके माता पिता जिस पीडी के है उनको वो चीजे नसीब नहीं थी जो आपको नसीब हो रही है आप उस भाग्यवान जनरेशन में है जो भाग्यवान आपके पहले की किसी भी जनरेशन को इतनी बड़ी मात्रा में कभी नहीं मिला है और वो है जैसे competition ज़्यादा है तो choice भी ज़्यादा है अउसर भी अनेक है आपके परिवार में इतना अउसर नहीं थे आपने देखा होगा दो किसान हो माली जो है उसकी भी दो एकड़ भुमी है इसकी भी दो एकड़ भुमी है लेकिन एक किसान है चला भाई गुजारा करना है गन्ना के खेती करते रहो अपना गुजारा चल जाएगा दूसरा किसान है वो सोता है नहीं नहीं दो एकर भुमी है ऐसा करूँगा बन थड़ ये करूँगा बन थड़ ये करूँगा पिछली साल ये किया था दिस बार ये करूँगा ये दो चीजे नहीं करूँगा आप देखेंगे कि मुझे दो एकर भुमी मैं ही ऐसे ही आराम से बैटा हुआ गुजरा कर लेता है जिन्दगी ठहर जाती है जो रिस्क लेता है प्रवक करता है नई चीद लेता है नई चीद जोड़ता है वो इतना आगे बढ़ जाता है कि जिन्दगी में कही रूकने का नाम नहीं लेता है वैसा ही बैसा ही हमारे जीवन में है हमें गर्व करना चाहिए कि हम इतनी स्पर्धा के बीच में अपने आपको प्रूव कर रहे हैं और हमारे पास अनेग चोईस है ये स्पर्धा नहीं तो वो वो स्पर्धा नहीं तो वो ये रास्ता नहीं तो ये रास्ता ये रास्ता नहीं तो ये इस अफसर को कभी ने कभी जाने नहीं दूँगा ये भाव अगर पैदा करेंगे तो मुझे पका भी स्वाथ है कि कॉम्पिडिशन आपके लिए इस यूग के सबसे बड़ी सोगात के रुप में आप अनुभाव करेंगे